मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बेटियों को सशक्त बनाने और लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 के प्रचार प्रसार के लिए 2 नवंबर 2022 को सभी बावन जिलों में एक रोड का नाम लाडली लक्ष्मी पथ रखा। इसके साथ ही मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने भोपाल में लाडली लक्ष्मी वाटिका में लाडली लक्ष्मी बेटियों के साथ पौधारोपण भी किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा, जैसे जैसे लाडली लक्ष्मी वाटिका के पेड़ बढ़ेंगे, मेरी बेटियां भी वैसे लगातार आगे बढ़ती जाएगी। साथ ही मुख्यमंत्री ने मध्य प्रदेश की लाडली बेटियों से कहा, मेरी लाडली लक्ष्मी बेटियां, अगर तुमने सफलता का आसमान चूम लिया तो मामा की जिंदगी धन्य हो गई। जानिए क्या है मध्य प्रदेश की लाडली लक्ष्मी योजना। मध्य प्रदेश में बालिकाओं के जन्म के प्रति लोगों में सकारात्मक बदलाव, लिंगानुपात में सुधार, बालिकाओं के शिक्षा व्यवस्था और स्वास्थ्य में सुधार तथा उनके भविष्य को उज्जवल बनाने के लिए यह योजना चलाई जा रही है। इस योजना का उद्देश्य मध्य प्रदेश में बालिकाओं के सर्वांगीण विकास को सुनिश्चित करना है। लाडली लक्ष्मी योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश सरकार द्वारा 1 अप्रैल 2007 को की गई। लाडली लक्ष्मी योजना के लाभ। इस योजना से बालिका के नाम से सरकार की तरफ से एक एक आठ शून्य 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 रुपये का आश्वासन प्रमाण पत्र जारी किया जाता है। लाडली लक्ष्मी योजना के अंतर्गत पंजीकृत बालिका को कक्षा छठवीं में प्रवेश पर दो हजार रुपये, कक्षा नौवीं में प्रवेश पर चार हजार रुपये, कक्षा ग्यारहवीं में प्रवेश पर छह हजार रुपये और कक्षा बारहवीं में प्रवेश पर छह हजार रुपये की छात्रवृत्ति मिलती है। लाडली बालिकाओं को कक्षा बारहवीं के बाद स्नातक अथवा व्यावसायिक पाठ्यक्रम में पाठ्यक्रम अवधि न्यूनतम दो वर्ष प्रवेश लेने पर पच्चीस हजार रुपये की प्रोत्साहन राशि दो समान किश्तों में पाठ्यक्रम के प्रथम एवं अंतिम वर्ष में दी जाती है। इसके साथ ही लाडली लक्ष्मी योजना में बालिका की आयु 21 वर्ष होने पर, कक्षा बारहवीं की परीक्षा में शामिल होने पर और बालिका का विवाह शासन द्वारा निर्धारित आयु पूर्ण करने पर एक लाख की राशि का अंतिम भुगतान किए जाने का प्रावधान है। लाडली लक्ष्मी योजना के योग्य बेटियां। इसमें 1 जनवरी 2006 या उसके बाद जन्म लेने वाली बेटियां को लाभ मिलेगा। बालिका का नाम स्थानीय आंगनवाड़ी केंद्र में पंजीकृत कराने पर इस योजना का लाभ मिलेगा। बालिका के माता-पिता मध्य प्रदेश के मूल निवासी होने पर ही बेटियां इसका लाभ उठा सकेगी।